2023 का लेटेस्ट वीडियो IRctc account kaise banaye. बहुत सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम होता है कि irctc account नहीं बन पाता है। इस टॉपिक पे पहले से एक वीडियो बना रखा था जिस पे 30 लाख व्यूज था। बदकिस्मती से यूट्यूब ने इस वीडियो को डिलीट कर दिया। बहुत कोशिश किया लेकिन ये वीडियो वापस नहीं आ पाया। सेम टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ, कैसे आप IRctc account को बना सकते हैं, बिल्कुल सिंपल वे में बताऊंगा। बहुत सारे लोग आज भी गलती कर रहे हैं जिनका IRctc account नहीं बन पा रहा है। सबसे पहले आप दिमाग के अंदर तीन बातों को ध्यान रखना है। नंबर वन, इस टाइम को देखो, नाइन थर्टी से लेकर इलेवन थर्टी तक, यानी साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक आपको इस टाइम के दायरे में IRctc account नहीं बनाना है। ये सुबह का टाइम है। इस टाइम से पहले आप IRctc account बना सकते हो, इस टाइम के बाद IRctc account बना सकते हो। आपको ध्यान रखना है जो नंबर और ईमेल आईडी दे रहे हो IRctc account बनाने के लिए, उस नंबर और ईमेल आईडी पे कभी भी IRctc account नहीं बना होना चाहिए, तभी आप IRctc account बना सकते हो। तो ये तीन चीज था जो आपको ध्यान रखना है। अब स्टार्ट करते हैं IRctc account बनाना। आप स्टेप बाय स्टेप देखो, मेरे को फॉलो करो, आपका हंड्रेड परसेंट IRctc account बनेगा। सबसे पहले प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। IRctc रेल कनेक्ट ये एप्लीकेशन ऑफिशियल है और इस एप्लीकेशन के जरिए आराम से IRctc account बन जाता है, इसीलिए मैं इस एप्लीकेशन के थ्रू बताऊंगा।
अपने इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ कोने पे लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको मिलेगा रजिस्टर यूजर का ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक करना है नया IRctc account बनाने के लिए। सबसे ऊपर मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर के बाद नीचे अपना ईमेल आईडी देना है। फिर आपको एक यूजर नेम बनाना है। यूजर नेम बनाने में थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे एक यूजर नेम यहाँ पे लिखता हूँ तो ये रेड कलर हो गया, यानी कि ये यूजर नेम किसी और को मिला है। तो मैं यहाँ पे चेंज करके दूसरा डालूंगा। ये वाला यूजर नेम अवेलेबल है तो इसे मैं रहने देता हूँ। याद रखना है यूजर नेम बनाते टाइम वर्ड और नंबर दोनों को मिक्स करके यूजर नेम बनाना है। फिर आपको एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड को बनाते टाइम ध्यान रखना है कि एक लेटर कैपिटल होना चाहिए। यहाँ पे मैं शो कर देता हूँ ताकि पासवर्ड बनाऊँ तो वो आपको दिखे प्रॉपर। पासवर्ड बनाते टाइम एक लेटर कैपिटल रखना है, बाकी का वर्ड स्मॉल होना चाहिए और नंबर को मिक्स करके बनाना है। पासवर्ड आपका कम से कम आठ लेटर का होना चाहिए और जो पासवर्ड आप ऊपर लिखोगे कंफर्म पासवर्ड में सेम पासवर्ड आपको डालना है। देख सकते हो कैसे मैं पासवर्ड बनाया हूँ। एक लेटर कैपिटल है, बाकी स्मॉल है और नंबर को तीनों को मिक्स करके मैं पासवर्ड बनाया हूँ। तो सेम तरीका से आपको भी पासवर्ड बनाना है। फर्स्ट नेम अपना रखना है जो आपका नाम हो, और मिडिल नेम ऑप्शनल में है, लास्ट नेम ऑप्शनल में है, तो हमें इसे छोड़ देना है। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ एक सेलेक्ट करना है, जो आपका रियल डेट ऑफ बर्थ हो वही डालना है, क्योंकि कभी आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड भूल जाते हो तो रिकवर करने के टाइम पे आपका डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। तो मैंने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दिया। यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो मैं मेल हूँ तो मेल पे क्लिक कर देना है। फिर नीचे नेशनलिटी है, इस पे आपको क्लिक करके इंडिया चूज कर लेना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन पे क्लिक करके कोई सा भी एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लो। तो मैं यहाँ पे पेट नेम एक चूज कर लेता हूँ।
पेट नेम में मैं कल्लू लिख देता हूँ, कुछ भी लिख सकते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऑक्यूपेशन और मैरिटल स्टेटस छोड़ देना है क्योंकि दोनों ऑप्शनल में है। और यहाँ पे नेक्स्ट का एक बटन मिलेगा, नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट जैसे ही करोगे तो एक नया फॉर्म भरने को आ जाएगा। ये फॉर्म होगा एड्रेस फिल करने के लिए। तो आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना है। कैसे एड्रेस को फिल करना है मैं बताता हूँ। आपका कोई सा भी गांव हो, कोई सा भी सिटी हो, बस उस नाम को, एक नाम को यहाँ पे रखना है, पूरा एड्रेस को नहीं लिखना है। जैसे मैं लिखता हूँ द्वारकापुरी, बस एक वर्ड में एक ही नाम लिखना है, पूरा आप नाम मत लिखिएगा ना तो फिर दिक्कत होगा। कॉपी रेसिडेंस एड्रेस पे आपको टिक कर देना है। ये एक कैप्चा आया हुआ है तो इसको वेरीफाई करते हैं। यहाँ पे ब्रिज लिखा हुआ है, यानी मेरे को ब्रिज सिलेक्ट करके वेरीफाई करना है। तो ये वाला ब्रिज हो गया, एक ये ब्रिज हो गया और एक ये ब्रिज हो गया। फिर यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करूँगा तो ये वेरीफाई हो जाएगा। ये वेरीफाई हो गया। उसके बाद इस ऑप्शन को टिक करना है। ये दोनों ऑप्शनल में है तो छोड़ देना है। सिलेक्ट कंट्री पे क्लिक करके इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे पिन कोड डालना है अपने एरिया का। ऑटोमेटिक आपका स्टेट सेलेक्ट कर लेगा, जैसे double one double zero five nine, ये हमारा पिन कोड है। तो देखो यहाँ पोस्ट ऑफिस का ऑप्शन आ गया है और सिटी चूज करने का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे क्लिक करके अपना सिटी चूज कर लो। सिटी चूज करने के बाद दिल्ली यहाँ पे खुद से आ गया। फिर पोस्ट ऑफिस अपने एरिया का चूज करना है, कौन सा आपका पोस्ट ऑफिस है। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, सेम मोबाइल नंबर डालना है जो शुरू में डाले हो। जैसे मोबाइल नंबर डाल देते हो, एक रजिस्टर का ये बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे आपका IRCTC account बन जाएगा। ये मैंने क्लिक किया, एक ऐड आया, ऐड को मैं यहाँ कोने से स्किप करता हूँ। देखो ये मैसेज आ गया, आपका IRCTC account बन चुका है। यहाँ पे ये मेरा यूजर नेम है और मैंने जो पासवर्ड क्रिएट किया था उसी पासवर्ड को हर जगह डालूंगा जहाँ पे मैं अपना IRCTC account लॉगिन करूंगा। मैं एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ ताकि कभी भूलूँ ना। जैसे ही ओके पे क्लिक करोगे आप बैक आ जाओगे। फिर से यहाँ पे आप अपना यूजर नेम पासवर्ड को डालो और कैप्चा को डाल के लॉगिन करो। मैं अपना यूजर नेम पासवर्ड और कैप्चा को डाल दिया हूँ। अब मैं लॉगिन करता हूँ। जैसे ही लॉगिन करोगे आप पहुंच जाओगे वेरिफिकेशन वाले पेज पे। आप अपने मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड करके, आप अपने ईमेल आईडी पे ओटीपी सेंड करके यहाँ पे वेरिफिकेशन करना है। यहाँ पे दिया हुआ है सेंड ओटीपी का ऑप्शन, इस पे आप क्लिक करके एक ओटीपी को भेज देना है। देखो ये आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला गया है। ये हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया है six five five six five eight. पहले हम इसे वेरीफाई कर लेते हैं। देखो मोबाइल नंबर आपका सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पर भी बता रहे हैं मोबाइल नंबर वेरीफाई। अब आपको ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करके अपने ईमेल आईडी पे ओटीपी मंगा लेना है। तो देखो यहाँ पे ईमेल आईडी पर भी ओटीपी चला गया है, ओके कर दो।
देख लो ये हमारे ईमेल आईडी पे ओटीपी आया है three one five three double five. तो हम यहाँ पे अपने ईमेल आईडी का ओटीपी फिल करेंगे three one five three double five. अब यहाँ पे वेरीफाई यूजर पे क्लिक करके वेरिफिकेशन कर लेना है। देखो आपका ईमेल आईडी भी वेरिफिकेशन हो चुका है। अब आपको ओके कर देना है। यहाँ पे आपका अकाउंट सक्सेसफुली बन गया है। कहीं पर भी आपको लॉगिन करना है तो आप अपना ईमेल आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ। कैप्चा को फिल कर लो। अब यहाँ पे लॉगिन कर लो। एक यहाँ पे टेम्पररी पिन जनरेट करना पड़ेगा इस एप्लीकेशन के लिए। जब भी आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो यही पिन डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे पिन जनरेट कर देता हूँ एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, सबमिट कर देता हूँ। ये पिन आपका जनरेट हो चुका है। ये टेम्पररी है, बस इस एप्लीकेशन के लिए है। जब भी इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो बस इस पिन से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाओगे। लेकिन अपने क्रोम पे, लैपटॉप पे IRCTC account login करना चाहते हो तो आपको यूजर नेम पासवर्ड डालना पड़ेगा। ये पिन सिर्फ इस एप्लीकेशन के लिए था। मैं अपने IRCTC account के अंदर लॉगिन हूँ। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है ट्रेन का। ट्रेन पे क्लिक करेंगे, बुक टिकट, और यहाँ पे माई बुकिंग का ऑप्शन है। यहाँ पे बुक टिकट होता है और बुकिंग जो हो जाता है माई बुकिंग में दिखाता है। तो बुक टिकट पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे पहले से आ रहा है कि न्यू दिल्ली टू छपरा, ये मैंने डाला हुआ हूँ। और कौन से डेट में जाना है यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लो और यहाँ पे ट्रेन सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही ट्रेन सर्च पे क्लिक करोगे उस रूट की सारी ट्रेन की लिस्ट आपके सामने आ जाएगा जिसमें आप टिकट करना चाहते हो, sleeper, third AC, second AC, उस पर आपको क्लिक करना है और उस ट्रेन का सारा सीट बता देगा कि कितना वेटिंग चल रहा है, अवेलेबल रहेगा तो यहाँ पे अवेलेबल बताएगा। यहाँ पे पैसेंजर डिटेल दे करके आप टिकट आराम से बुक कर पाएंगे।
ये था सिंपल तरीका IRCTC रेल कनेक्ट एप्लीकेशन के थ्रू बहुत ही आसानी से IRCTC account बन जाता है। इसीलिए इस एप्लीकेशन के थ्रू ही आपको बताया कि कैसे आप IRCTC account बना सकते हो। कैसा लगा जानकारी बताना नीचे कमेंट बॉक्स में। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों को। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।